सो गाइज फाइनली काफ़ी सारे लीक्स और रूमर्स के बाद में Samsung Galaxy M51 की सभी ऑफिशियल डिटेल सामने आ चुकी हैं और अब की बार दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन Samsung की तरफ से आई है, तो ये जेन्युइन इन्फॉर्मेशन है। जी हाँ दोस्तों, हम बात करने वाले हैं galaxy M51 smartphone के बारे में और इसको कंपेयर करेंगे galaxy m31s smartphone के साथ में, जो कि कुछ टाइम पहले इंडियन मार्केट में लॉन्च हुआ था। बीस हज़ार रुपये के बजट में गैलेक्सी M31s काफ़ी अच्छा ऑप्शन है और काफ़ी अच्छी स्पेक्स आपको देखने को मिलती हैं, लेकिन galaxy M51 में आपको काफ़ी सारी इंप्रूवमेंट्स देखने को मिलेंगी। तो यहाँ पे हम इन दोनों स्मार्टफोन्स को कंपेयर करेंगे और देखेंगे कि आपके लिए कौन सा बेटर ऑप्शन रहेगा और क्या आपको एक्स्ट्रा पे करना चाहिए galaxy M51 के लिए। तो इस वीडियो में इन दोनों स्मार्टफोन का डिटेल्ड Comparison आपको देखने को मिल जाएगा। तो स्वागत आप सबका techliver पे, जानकारी के लिए वीडियो में एंड तक जुड़े रहें और दोस्तों चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसी टेक वीडियोस मिलती रहें। तो दोस्तों finally Samsung Galaxy M51 smartphone का लॉन्च काफी जल्दी ही इंडिया में होने वाला है और होपफुली दोस्तों 10 सितंबर से पहले पहले आपको ये मार्केट में देखने को मिलेगा। इस बार Samsung ने इसमें काफी सारे इंप्रूवमेंट्स किए हैं और काफी अच्छा smartphone ये लग रहा है अगर हम बात करते हैं इसकी स्पेक्स की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इन दोनों smartphone के डिस्प्ले के बारे में। तो Galaxy M31s smartphone और galaxy M51 इन दोनों में सेम टाइप की आपको डिस्प्ले देखने को मिलेगी। इन दोनों स्मार्टफोन में आपको सुपर एमोलेड स्क्रीन देखने को मिलती है जो कि फुल एचडी प्लस रेजोल्यूशन के साथ में आती है। यही नहीं दोस्तों, इन दोनों स्मार्टफोन में आपको सेम डिजाइन देखने को मिलेगा जिसमें सेंटर में एक पंच होल दिया गया है। सिर्फ डिफरेंस इतना है कि M31s में आपको 6.5 इंच की डिस्प्ले देखने को मिली थी और M51 में आपको देखने को मिलेगी 6.7 इंच की डिस्प्ले। तो अगर आपको एक बड़ी डिस्प्ले पसंद है और आपको वीडियो कंटेंट देखना ज्यादा पसंद है तो 6.7 इंच की डिस्प्ले आपके लिए बेटर रहेगी, लेकिन एक्सपीरियंस आपको दोनों में सेम देखने को मिलेगा, कोई खास डिफरेंस यहाँ पे इन दोनों स्मार्टफोन्स में नहीं है। एक जो बड़ा डिफरेंस है दोस्तों वो होने वाला है इनकी परफॉर्मेंस में। जो Galaxy M31s smartphone है वो आपको सेम Exynos 9611 के साथ में देखने को मिला था, लेकिन यहाँ पे galaxy M51 में आपको Snapdragon 730G chipset देखने को मिलेगा, जो कि काफी कमाल की बात है। काफी टाइम से लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि Samsung एक अच्छा processor आपको इस सीरीज के अंदर प्रोवाइड करवाए और फाइनली Samsung की तरफ से आपको ये अब देखने को मिलेगा। Galaxy M51 में आपको डेफिनेटली बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी, चाहे आप नॉर्मल टास्क करें या फिर गेमिंग करें। Snapdragon 730G एक काफी अच्छा processor है और आप सबको काफी अच्छी इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी इसकी परफॉर्मेंस में। तो अगर आप गेमिंग वगैरह ज़्यादा करते हैं तो आपको Galaxy M51 की तरफ जाना चाहिए। अगर आप नॉर्मल यूजर हैं और आप ज़्यादा हैवी टास्क नहीं करते हैं तो Exynos 9611 भी एक अच्छा processor है, आपको कोई डिसअपॉइंटमेंट नहीं होगी। लेकिन डेफिनेटली यहाँ पे इंप्रूवमेंट हुआ है और काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट किया है Samsung ने। इसके अलावा इन दोनों स्मार्टफोन में आपको सिक्स और एट जीबी के रैम वेरिएंट देखने को मिलेंगे और वन ट्वेंटी एट जीबी तक की स्टोरेज आपको देखने को मिलती है। तो परफॉर्मेंस में डेफिनेटली एक बड़ा डिफरेंस है, M51 आपको बेटर देखने को मिलेगा। थर्ड बात करते हैं इनके कैमरा सेटअप के बारे में। तो M31s के अंदर आपको देखने को मिलता है 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप और सेम आपको देखने को मिलेगा M51 में। अगर रियल टाइम में Comparison करें तो जब M51 smartphone market में आ जाएगा उसके बाद ही इसकी टेस्टिंग हो पाएगी कि कैमरा में कितने इंप्रूवमेंट किए हैं, लेकिन ऐसा एक्सपेक्टेड है कि आपको सेम टाइप की परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी, कोई खास बड़ा अपडेट नहीं है, थोड़ी बहुत इंप्रूवमेंट आपको डेफिनेटली देखने को मिल सकती है M51 में। तो कैमराज के मामले में आपको ज़्यादा डिफरेंस नहीं मिलेगा, आपको थोड़ी बहुत इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी। इसके अलावा फ्रंट में दोनों स्मार्टफोन में 32 का कैमरा दिया है तो ये भी सेम है, यहाँ पे कोई खास डिफरेंस नहीं है। नेक्स्ट इंप्रूवमेंट की अगर बात करते हैं तो वो इसकी बैटरी में होने वाला है। M thirty one S smartphone में आपको छह हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिलती है, जो कि ट्वेंटी फाइव वोट की फास्ट चार्जिंग के साथ में आती है। लेकिन M51 में आपको दी गई है सात हज़ार एम एच की बैटरी, जो कि अब तक की सबसे बड़ी बैटरी है Samsung की तरफ से। और यहाँ पे डेफिनेटली आपको वन थाउजेंड एक्स्ट्रा एम एच देखने को मिलते हैं और आपको इससे बैटरी बैकअप भी थोड़ा ज़्यादा देखने को मिलेगा। इसके अलावा इन दोनों स्मार्टफोन में आपको साइड में फिंगरप्रिंट स्कैनर का सपोर्ट देखने को मिलता है, three point five M audio jack आपको दिया गया है और same Android ten one U I two point O पे आपको ये देखने को मिलेंगे। मैक्सिमम फीचर्स और मैक्सिमम डिटेल्स इन दोनों स्मार्टफोन्स की सेम है। इनफैक्ट दोस्तों इनका डिजाइन भी काफी हद तक सिमिलर है, आपको कोई खास बड़ा डिफरेंस इनके डिजाइन में देखने को नहीं मिलेगा। तो अगर बात करते हैं दोस्तों मेन इंप्रूवमेंट्स की, तो यहाँ पे थोड़ी बड़ी डिस्प्ले देखने को मिलती है, थोड़ी बड़ी बैटरी आपको देखने को मिलती है और प्रोसेसर आपको काफी अच्छा देखने को मिलता है। अगर आप एक हैवी यूजर नहीं है तो M thirty one S भी आपके लिए अच्छा स्मार्टफोन है, आप बीस हज़ार में इसको कंसीडर कर सकते हैं। अगर आप गेमिंग वगैरह ज़्यादा करते हैं या फिर ज़्यादा अपने स्मार्टफोन को यूज़ करते हैं तो M51 आपके लिए बेटर रहेगा। और अगर इसके एक्सपेक्टेड प्राइस की बात करते हैं तो अप्रोक्स चौबीस पच्चीस हज़ार रुपये के अराउंड ये मार्केट में आएगा। और इस बजट में काफ़ी अच्छा ऑप्शन ये रहेगा सभी कस्टमर्स के लिए जिनको नॉन चाइनीज स्मार्टफोन लेना है और एक अच्छा स्मार्टफोन लेना है। एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले, एक अच्छा प्रोसेसर, एक सबसे बड़ी बैटरी और एक अच्छा कैमरा सेटअप, सब कुछ आपको M51 में देखने को मिल जाएगा। आप हमें बताइए दोस्तों कि आप M51 smartphone के बारे में क्या सोचते हैं और क्या आप इसको कंसिडर करेंगे अगर पच्चीस हज़ार रुपये के बजट में ही आता है। इसके अलावा अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए और सभी अपकमिंग स्मार्टफोन्स की वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, have a nice day.